प्रश्न नौ, इस पूरे प्रसंग में व्यंग्य का अनूठा सौंदर्य है। उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। उत्तर पठित कविताओं के आधार पर कवि देव की निम्नलिखित विशेषताएँ सामने आती हैं। क. देव दरबारी कवि थे। उन्होंने अपने आश्रयदाताओं, उनके परिवारजनों तथा दरबारी समाज को प्रसन्न करने के लिए जगमगाते हुए सुंदर चित्रण किए। उन्होंने जीवन के दुखों के नहीं, अपितु वैभव विलास और सौंदर्य के चित्र खींचे। उनके सवैये में कृष्ण का दूल्हा रूप है तो कवित्तों में वसंत और चांदनी को भी राजसी वैभव विलास से भरा पूरा दिखाया गया है। ख। देव में कल्पना शक्ति का विलास देखने को मिलता है। वे नई नई कल्पनाएँ करते हैं। वृक्षों को पालना, पत्तों को बिछौना, फूलों को झिंगुला, वसंत को बालक, चांदनी रात को आकाश में बना सुधा मंदिर आदि कहना उनकी उर्वर कल्पना शक्ति का परिचायक है। ग। देव ने सवैया और कविता छंदों का प्रयोग किया है। ये दोनों ही छंद वर्णिक हैं। छंद की कसौटी पर देव खरे उतरते हैं। घ। देव की भाषा संगीत, प्रवाह और लय की दृष्टि से बहुत मनोरम है। अंगर देव अनुप्रास, उपमा, रूपक आदि अलंकारों का सहज स्वाभाविक प्रयोग करते हैं। ज। उनकी भाषा में कोमल और मधुर शब्दावली का प्रयोग हुआ है।